शुक्रिया। आ, मैं क्या बोलूं आज मेरे समझ में नहीं आ रहा। जब भारत में जज ये बोले कि मोर के आंसू से बच्चा पैदा होता है, बीच बीच में एक आध ऐसा ऑर्डर जरूर आता है वेग जिससे लगे कि जुडिशरी पे आपका विश्वास बना रहे, लेकिन लार्जली आप देखेंगे चाहे हिमांशु जी का मामला हो, चाहे Soni Sori का मामला हो, चाहे S C S T act हो, चाहे रोस्टर हो, तमाम ऐसे मसले पर जो कोर्ट का ऑर्डर है वो किस तरह का है हम सब परिचित हैं। बिहार में पुलिस वालों से पूछा गया कि शराब गई कहां, तो बोले चूहा पी गया। ये इस पूरे मामले में जो पूरा जुडिशियल सिस्टम है उसी तरीके से काम कर रहा है। हिमांशु जी, Soni Sori दोनों मामला सामने है। अरे महामहिम जज साहब, ये तो बताओ कि हत्या किसने की? ये आ, आपकी सारी एजेंसी है, सी बी आई है, एन आई ए है, पुलिस है, महकमा है, हत्या किसने की ये बताओ। ये तो आप कह सकते हैं ना। और सीधा आपने जुर्माना लगा दिया, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब सीधा है कि न्याय मांगने के लिए आप अदालत में न आओ। और ये मामला कहां से चल रहा है हमें पता है। जुडिशरी कैसे काम कर रहा है, कई बार तो कॉमन सेंस से भी आदमी उसका है ना, मैं लॉ एक्सपर्ट नहीं हूं लेकिन बैरिस्टर में पी एच डी किया है, तो ये कैसे काम कर रहा है लगातार। एक बड़े जज साहब से मैं एक कोर्ट में गया था एक मुकदमा लड़ने, मुझे पता है कैसे काम करता है। This is academic matter, we can not interfere. तो क्या यूनिवर्सिटी में बलात्कार हो जाए, एक्सप्लॉइटेशन हो जाए, कुछ हो जाए तो आप इंटरफेयर नहीं करेंगे? आपको जैसे कन्वीनियंस लगता है वैसे ऑर्डर देंगे। और आप एक डर बना के रखें, देखिए डर के आगे जीत है, डरने का नहीं। कि आप ये समझते हैं देश के लोगों में जो उबाल है, जो सरकार खुद नहीं करती है वो कोर्ट से करवाती है। ये सामने है, रंजन गोगोई एक ऑर्डर पक्ष में दिया, सीधा राज्यसभा भेज दिया। मतलब राज्यसभा लोकसभा इतनी बड़ी चीज है क्या कि जिसके लिए आप जमीन बेच देते हैं, अपना इंसानियत बेच देते हैं। साथियों, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, ये सावन का महीना चल रहा है, असली कावड़िया अडानी है, असली कावड़िया अडानी है। एक सामने वाले कावड़ में वो सत्ता बैठाए हुए हैं, पीछे वाले में वो विपक्ष बैठाए हुए हैं।
आप जाकर देखिए, चाहे छत्तीसगढ़ हो चाहे राजस्थान हो, अडानी को काम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, चाहे केंद्र हो चाहे बंगाल हो, कहीं भी जाकर देखिए हर जगह अडानी। साथियों, एक दूसरा राष्ट्रीय आंदोलन का समय आ रहा है और मैं आपको कह रहा हूं, कहते हैं ना कि तोते की जान कहां थी, तो राक्षस की जान कहां थी, तोते में। तो ये पूरा सिस्टम चल रहा है जो अलग अलग आपको दिख रहा है, ये सब की जान कहां है? असली कावड़िया है अडानी, उसी में है। राष्ट्रीयकरण करो अडानी का, ये एजेंडा बना, इसी में बोली। लोकसभा चुनाव आते आते दो हज़ार चौबीस में ये एजेंडा हम लोग बनाएंगे, राष्ट्रीयकरण करो अडानी का। और जिसने भी उसको मदद किया है, चाहे जो भी सरकारें हैं, जिसने मदद किया है उस सबको गिरफ्तार करके जेल भेजो। ये रहेगा एजेंडा रहेगा। आपको देख के लग रहा है ये सब नक्सल लोग है। विकास, आप अपने मॉडल का विकास क्यों थोपना चाहते हैं हर जगह? वो बच्चा कहाँ गया? मैं चलते चलते एक बात घोषणा कर देता हूं, इधर आओ। मैंने इससे बात की है, पढ़ता है छठी या सातवीं में। बेटा पढ़ने में मन लगता है? हम घोषणा कर रहे हैं कि जिस दिन ये पढ़ लेगा, इसको ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में पढ़ाने का जहां भी एडमिशन होगा उसका पूरा खर्चा AmbedkarNamaa उठाएगा। और जाकर वहां पे तुम पुलिस पे ही पी एच डी करना, सी आर पी एफ पे ही पी एच डी करना। अपने गांव में जो सत्रह लोग मारे गए हैं और तुम्हारा हाथ जो काटा गया है उन्हीं पे पी एच डी करना। बताना पूरे दुनिया को कि डेवलपमेंट के नाम में छत्तीसगढ़ में और आदिवासी इलाकों में क्या चल रहा है। ये कौन काट दिया हाथ इसका? ये चूहा आया था, चूहा कुतर गया, दिखा लो, ये चूहा कुतर गया क्या? ये इंसानियत के नाम पर धब्बा है। मैं जानता हूं जितने यहां बड़े बड़े नेता ब्यूरोक्रेट्स हैं वो सब अडानी के पेरोल पे है, अडानी के पेरोल पर है। इसलिए मैंने कहा कि जिस दिन उसका नाम पकड़ोगे सब पकड़ाएगा। ये सवाल असली है, जल जंगल जमीन, वही है मामला। बोले थे ना मोदी साहब, इधर से आलू डालोगे उधर से सोना निकलेगा। वो छत्तीसगढ़ के बारे में ही बोले थे कि सारे वहां जल जंगल जमीन अडानी को बेचेंगे, और कांग्रेस की सरकार है उसको भी कह रहा हूं, सब बेचेंगे जल जंगल जमीन, तो इधर से डालेंगे पहाड़, उधर से निकलेगा सोना, उधर से डालेंगे पेड़, उधर से निकलेगा सोना।
ये खेला है और खेला ना चलवे, बहुत दिन चलेगा नहीं। ये आक्रोश, सारे निजीकरण सब कुछ बेच रहे हैं, सब कुछ बेच रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि हिमांशु कुमार पर जुर्माना लगा देंगे, चाहे soni sori का केस खत्म कर देंगे या गिरफ्तार कर लेंगे तो लोग डर जाएगा। अरे हम लोग इतिहास के छात्र गिरफ्तारी उतराते से नहीं डरते हैं। किस बात का? वो पॉकेटमारी में थोड़े गिरफ्तारी हो रहा, पकड़ो जिसको पकड़ना है। सीधा खुल के बोल रहे हैं। ये पूरा ही डिजाइन है, आर एस एस बी जे पी अडानी, पूरा डिजाइन है, खुल के बोल रहा हूं, हाथ लगा के देखो। साथियों, ये लड़ाई बड़ी है। ये सिलगेर में जो चल रहा है और गोमपाड़ में जो हत्याकांड हुआ वो घटना नहीं, संकेत है इस बात के कि आदिवासी अस्मिता को बेचा जाएगा, लूटा जाएगा, मारा जाएगा, सब कुछ किया जाएगा। और ये सब देखिए, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जब आया है उसके साथ ये पैकेज में आया है। इसलिए इनके इंसाफ के लिए रिव्यू पिटीशन डल रहा है हिमांशु जी, इंसाफ के लिए लड़ा जाएगा और जज से अदालत से इंसाफ नहीं मिलेगा, यकीन मानिए कि दो हज़ार चौबीस का लोकसभा का मुद्दा बनाएंगे। जितेंद्र यहीं पे है, जितेंद्र मीणा। अखिल भारतीय पहले सबसे पहले पूरे ट्राइबल्स लोग को इकट्ठा कीजिए, नॉर्थ ईस्ट से पूरा, हम लोग तो हैं। एक मार्च दिल्ली घेरो, अपने अपने संस्कृति कल्चर के हिसाब से भारत के पूरे आदिवासी को बुलाओ। देखते हैं गोदी मीडिया दिखाया नहीं दिखाई, हमारा यूट्यूबर भाई है, करोड़ों लोग के बीच पहुंचा देगा। दिल्ली घेरो, ये नारा दो। और मैं आग्रह करूंगा हिमांशु जी से, जितेंद्र से, लक्ष्मण, सुमित सब है यहाँ पे, soni sori है, एक अखिल भारतीय आदिवासी कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाइए, आइए सड़क पे, ये अपने वजूद की लड़ाई है, नहीं तो ये रिपीट गोमपाड़ और सिलगेर ये लगातार रिपीट होता रहेगा। जो लड़ेगा वही जीतेगा। इसलिए इसको यकीन मानिए और इसको अखिल भारतीय स्तर पर बहुत सारे लोग अभी सात दिन दस दिन में बहुत सारे लोग जान पाए हैं इस पूरे घटनाक्रम को, ये क्या हो रहा है। दिल्ली सेंटर बनाइए, लड़ाई गोमपाड़ की नहीं है, ये लड़ाई दिल्ली की है। तख्त तो ताज बदल दो, अपने आप ये ठीक हो जाएगा। अडानी को पकड़ना है, उसको नेशनलाइज करो, सारा पैसा लेकर भाग जाएगा। तो जो नेक्सस है पूंजी का, पैसे का, अब हम पूंजी बोल देंगे तो यहाँ कोई होगा बोल देगा कि नक्सल है। पूंजी और राज सत्ता का जो पूरा ये गठजोड़ है, लीला है, उस लीला को पर्दाफाश करना है। हमें बहुत सारे लीडर्स चाहिए, बहुत सारे लीडर्स चाहिए, एक दो नहीं चाहिए, सैकड़ों लीडर्स चाहिए। और जो सीधा खुल के बोले कि कांवरिया को गिरफ्तार करना है, इसको जेल भेजना है। शुक्रिया, thank you.